रामक्रिष्ण की प्यारी गईया सारे जग की माता है रामक्रिष्ण की प्यारी गईया एक कथा पूजिष्री करह वाले महराजी के मुखारवंद से हमने सुनी थी पूजिष्री बक्सर वाले मामा जी विराज रहे थे और उस समय स्री करह वाले महराजी ने अनंतस्री संपन्न स्री स्वामी रामदास्री महराज ने एक कथा सुनाई उले हनमान जी की सेवा में में डृचिह नहीं थी शेता संग में रुचिह नहीं कि तो राम जी ने सोचा यह भिदा संग के टो हम जी भले बुध्देमा फ्रिष्टं ओर ए में ञाना अर गंडयम् नहीं सुनेंगे तो हनुमान जी में तमाम दोस आ जाएंगे, क्योंकि अभिमान की निवर्ति कथा सुनने से होती है, राम जी ने देखा हनुमान जी में दोस आ जाएंगे, ठीक नहीं, एक दिन राम जी बोले हनुमान जी से, के हनुमान जी कहां भगवन, बोले, आप सेवा तो, दिनों रात करते ही ही ह। पर कठा सुनने नही जाते हो। कठा अधिया जी में तमाम जगे जगे राम कठा होती ही ह। relevant कठा होती ही रहती ही कठा सुनने चले जाएकर समय निकालके अच्छों mission Club आपके यतो शब चरित रहें आपकी लीला हैं और आपने अपनी लीला का अंग बनने का इससेवक पोफसर दिया है हम सब जानते ही माने कहने ए यह था हम तो सब जानते ही आपके क्या क्या लीला हुए क्या सुनना उस प्राइसा कुछ बाँ होता है अनमा जी ने का आप कह रहे हैं तो सुन लेंगे पर हम कहा कथा सुनने जाएं बड़ी समस्या है महारा जी आप कोई छोटा मोटा ब्यक्ति कथा कहने बैठे और यदि हम अपने मन में अहंकार रखते तो हमारे मन में क्या हो गए रहे तो हमारा विद्यारती है अभी अभी कथा बांचना सीखा है क्या कहेगा हमारे सामने क्या भोलेगा हम क्या कथा सुनने जाएं ऐसा भी आता नर aux women के उस्की कता में हम क्या जाना हम क्या जाएं उसकी कता में हन्वान जी जिए तो हम किस की कथा में जायें कहां जायें राम जी बोले नीलगिरी परवदपर चले जायोग इस निन अड़ी अपने थीक कहा वहाँ चले जाये किदाए चुनए कैमने सामान व्यास क है सुनाएगा जहा है वहन के है हनमाँ जी चलेगे वह का गुष्णडी जी उस दिन सभख्य से लंका दःण का प्रसंग था तो का गुष्णडी जी ने पुले जैसे ही जामवंत जी महराज ने हनमान जी से कहा राम जी के कारी के लिए तुम्हारा आवतार हुआ तुम चुप क्यों बैटे हो प्राक्रम करो विक्रमस्व महावा हो विक्रम करो विक्रम करो विक्रम करो विक्रम करो विक्रम करो हनमान जी विराट हो गए एक डग में उन्होंने समुद्र को पार कर लिया उड़े नहीं चलांग नहीं लगाई इधर खड़े थे और एक चरण उधर रखा समुद्र पार कर लिए भीतर वहां पहुंचे लंका में माता जी के पास गए विविषण जी से मिले फिर माता जी से मिले जानकी जी से मिले जानकी जी से मिले सब समवाद हुआ इसके बाद उनों ना देखा ही बड़े उपद्रवी तत्व हैं सब इनको दंड देना चाहिए तो हनमान जी ने ऐसे अपने मुझे फूंक मारी और उनके मुझे आग इनकली पूरी लंका जल गई फिर जानकी जी की सुद लेके समवाद करके चुडामनी लेके राम जी के पास आ गए अनमान जी सुनते तो रहे कथा पर बड़े उदास हुए कि देखो बक्ता लोग कितना बड़ा चड़ा के बोलते हैं कितना जूट बोलते हैं हम लांगने वाले समुद्र कैसे हमने लगाई हैं बीच में कौन-कौन मिला फिर कैसे मसक समान रूप कप धरी फिर कहां-कहां घूमें फिर जुगत भिविशन सकल सुनाई हैं बड़ी मुश्किल से जानकी जी का दर्सन हुआ फिर हमारी पूच में लत्ता लपेटे गए गीते लगाया गया कपूर लगाया गया तो फिर आग लगाई गई और यह क्या कह रहे है कि फूप मार के लंका जला दी एक दम जूट बोलना हैं पर कुछ बोले नहीं वहां से आई राम जी के पास राम जी से राम जी ने का कहो हरमां जी कता सुनाए तो हमाराज का आप ने कह ता तो चले गई अच्छी लगी कता महाराज कथाएं तो बहुत अच्छी होती, आपका अचरत रच्छा नहो ये कैसे संभवे, बहुत अच्छी कथा होती आपकी, अब नित्य जाया करो, हाँ महाराज, देख लेंगे, आप जैसी आग्या करें कभी, जैसी फुरसत होगी, जरूर जरूर विचार कर लेंगे, मन उनका हलका हो गया था, क्योंको उनके मन में आगया कि बक्ता जूट बोलते हैं, तो राम जी ने ऐसी बात सुन रहे थे, अपने अंगुली की अंगुठी निकाली राम जी निकाल के ऐसे ऐसे देख लेंगे, देखते देखते भगवान के हाथ से चितक के गिर गई अंगुठी आगे बढ़ गई, हनमान जी तो मनोज वम्मार तुतिले वेगम हैं, बहुत तेजी से चले, पूरे ब्रह्मान में घुमालाई, अंगुठी अंगुठी को पकड़ ही नहीं पाए, बल और वेग का अभिमान हनमान जी का चूर चूर हो गया, अब तो बिलकुल नहीं है, तब तक वो अंगुठी महराज पूरे ब्रह्मांड का चकर लगा कर अंगुठी को लगवा कर, सुमेर उपरवत की एक कंद्रा में प्रविष्ट हो गई, हनमान जी बोले हम तो अंगुठी लाने का अदेस, हम तो जाएंगे, कंद्रा में जैसी प्रविष करने ल किसलिए खड़े हैं हमसे पूछना चाहिए अनमान जी ने का ए क्या बोलता है हमको पहचानता नहीं है कौन हो तुम मैं वही हनुमान नाम का बानर हूँ जिनों ने समद्र को लांग लिया था लंका जला दी मैं राम जी का सेवक हूं यह सुनती वो बानर बड़ी जोर से ठाह का लगाके हंसा अरे बोले बाई जूट बोलते में बोलने में नेकवी लाज नहीं आती इतना निर्भल कमजोर वङ्णर अपने को अनमान मता रहा है आश्चरे जूटकी भी कौई सीमा होती है मैं तेरे बहकावे में आने वाला नहीं हूँ तू हनुमान नहीं हो सकता स्री हनुमान जी महराज तो भीतर विराजमान है हनुमान जी बड़े आश्चर में पड़े कि मैं हनुमान जी दूसरे हनुमान जी कहां से आ गए तो hanumanji भोले के अच्छा ठीक है आप हमें hanuman मानो या न मानो पर हमको hanumanji का darsan तो करा दो हम पूछ किया हमें भोले ठीक है आप यहाइं खड़े रह न भोले हैं खड़े वो बानर गया भीतर बोले महराज ऐसे एक बानर कहता हम hanuman है आपका दर्सन करना चाहते हैं बोले हाँ वो हन्मान जी ही है तुमने उनका अपमान तो नहीं कर दिया महराज में ने तो अपमान कर दिया हम तो आपको ही हन्मान जी समस्टे रहे नहीं कल्प कल्प प्रति प्रहु अवतरे ही चार उचरित नाना विधिकरही प्रत्य कल्प में प्रभू का उतार होता है जब जब भगवान प्रगट होते हैं हनमान जी सेवा में आते हैं इस कल्प में जो रामा उतार हुआ है इस कल्प के हनमान जी तो यही है जाओ उनको प्रणाम करके एक शमा मंगो बड़े आधर पूर्वक उनको लेके आओ बानर ने का महराज हम पहचानते नहीं थे आप शमा करना आप हनमान जी हो हमने कुछ उठ पटांग बोल दिया तो आप शमा करना प्रणाम किया बड़े आधर पूर्वक लेके गया तो वहां जाकर क्या देखा महराजी केक दिव्यमनियों से जटित सिंगासन पर हनमान जी बैठे है हाथ में उनके सुमरनी है तुलसी की 27 दाने की माला और उस पूरी गुफा बड़ा-बारी महिल जैसी हमारा गुफा नहीं है महले भी तर और वहां अनेक बानर बीर बैठकर कीरतन कर रहे हैं और हनमान जी स्री सीताराम स्री सीताराम स्री सीताराम स्री सीताराम बोल करके जब कर रहे हैं हनमान जी और इतना मीठा नाम उनकी वाने से निकल लहा है के श्री सीताराम कहते ही नेत्रों से जल लुड़क परता है इतना जल बह रहा है नेत्रों से प्रेमा सुरुजल की बह करके एक कुंड में जाकर वह इकठा हो रहा है बड़ा प्रेम मेवातावर्ण वहां का है देख करके हनमान जी नतमस तक हो गए हनमान जी को देखके वे उठके खड़े हुए हरदय से लगाया अपने बगल सिंगासन पर बिठाया बुले तुमको देखो हनमान जी एक बात बताएं वो जो काग भुष्ण ली जी जिस कल्प की कथा कह रहे थे न जो एक डग में समुदुर लांग गए थे और फूंक में लंका जला दिये थे वो हनमान जी हम ही है इसलिए व्यास पीठ से शास्त्र का आधार लेकर के जो कुछ कहा जाता है वो कल्पित नहीं होता है आप कथा सुनने लग जाएं आपकी कथा सुनने में रुची उत्पन्ड हो जाएं आप में अहंकार आदी दोष उत्पन्ड न हो जाएं इसलिए भगवाण आपको कथा सुनाना चाहते हैं इसलिए भगवाण ने ये लीला किये को जो कुण था ना प्रेम जल का नेत्र जल का बरा हुआ बोले इसमें कुंड अंगूठी है ले लो तो हनमान जी ने जैसे उसमें ज्छाका कि करवाले महराजी की सुनाई भी कता है जैसी ज्छाका तो महराजी उस कुंड में हज्जारों लाखों अंगूठीयां पड़ी थी एक जैसी सब बोले महराज इसमें तो बहुत अंगुठी आ हैं इतनी अंगुठी कहां से आ गई बोले जब जब रामा अवतार होता है और हनमान जी को नित्य कथा सुनने की पेड़ना राम जी देना चाहते हैं तब तक यही अंगुठी वाली लिला करते हैं और इसी गुफा में भेज देते हैं इतनी बार राम जी का अवतार हो गया, अंगुठियां गिनलो और अंगुठी इसमें पढ़ती उसके दो रूप हो जाते हैं एक रूप से अंगुठी बापिस हो जाती है और एक यहां तक अंगुठी आई उसका प्रमान करने के लिए एक अंगुठी इस कुंड में प्रगट हो जाती है इतनी बार हनमान जी आ चुके है इस गुफा में अंगुठी लेके आए हनमान जी राम जी के हाथ में दिया को हनमान जी अंगुठी ले आए बोले महराज अंगुठी तो ले आए आपका नाटक आपकी लीला भी खूब हमने देख ली अब एक प्रार्तना है आपसे क्या हम आपसे कुछ मांगना चाहते हैं मांग लो आज तक तो तुमने कुछ मांगा नहीं आज मांगना चाहते हैं मा अगलो हनमान जी ने क्या मांगा यावत्तव कथा लोके प्रचरिष्यति पावने तावत्स्थास्यामिदेश्मिस्तवाग्या मनुपालयन यह प्रभु जब तक आपकी कथा सुधा गंगाइस धर्ती पर बहिती रहेगी तब तक मैं धर्ती छोड़ कर कहीं नहीं जाऊंगा दिरंतर कथा ही सुनूंगा महराज और एक प्रार्थना और है क्या बोले धर्ती पर अनंत स्थानों पर एक साथ कथा हो तो मुझ में अनंत रूप धारन करके कथा में पहुँचने की सामर्थ हो जाए किसी कथा से में वंचित न रह जाओं भगवान बोले एव मस्तू प्रतेक कथा में स्रोता भलेही पीछे आवे बक्ता भलेही पीछे आवे कथा में सबसे पहले हन्मांजी की उपस्तिती होती है और सबसे पीछे हनमान जी जाते हैं ऐसे हनमान जी महराज हैं जो नेत्रों से सुधार बहती रहती है और वे अत्यंत कृतक ग्यभाव से कथा सुनते हैं हनमान जी अपनी बुद्धी और विद्या का अहंकार करें तो उने कथा सुनाने वाला संसार में कौन पैदा होगा कोई कथा नहीं सुना सकेगा हमारे कुछ गुर्देव भक्तमाली जी महराज कहते थे के विग्य व्यक्ति को भी अग्य बनकर कथा सुननी चाहिए अग्य बनकर कथा सुनो बोलो भक्त वत्सल भगवाने की अग्य बनके कथा नहीं सुनोगे विग्य बनके सुनोगे तो कथा से लाव नहीं होगा वक्ता में गुण दोशी ही देखते रह जाओगे